ग्रहणिदं नमः समयसाराय स्वानुभूत्या चकासते। चित्स्वभावाय भावाय सर्वभावान्तरच्छिदे। अध्यात्म के ज़ोर में जो एकांत अपार, निराकरण को कहा यह स्यादवाद अधिकार। अभी आप आप्त मीमांसा अपरणाम देवागम स्तोत्र इसके मूल का पाठ कर रहे थे और पूरे स्तोत्र में स्यादवाद की ही सिद्धि है, अनेकांत की सिद्धि है और एकांत का निराकरण है। एक श्लोक कितनी बार आया? छह सात बार? दस? हाँ, दस बार है। हाँ। अब वो प्रारंभ के सोलह श्लोक जो आपके पाठ्यक्रम में तत्वज्ञान पाठमाला में है, उसमें भी वो श्लोक आता ही है। एक शब्द, एक से शब्द, एक से शब्द है तो दस बार आठ बार दोहराया तो एक ही अर्थ होगा ना। शब्द वही के वही हैं, फिर अर्थ एक है कि अलग अलग है। विरोधा नो भय एकात्म्यम स्याद्वाद न्याय विद्विषाम अवाच्यते कांते पुक्तिर न वाच्यमिति युज्यते। तो विरोधा नो भय एकात्म्यम जो कह रहे हैं, जो परस्पर विरुद्ध दो धर्म है, यदि उनको एक ही मान लिया जाए, एक ही विवक्षा से, बिना स्याद्वाद के, बिना अपेक्षा से, निरपेक्ष से यदि मान लिया जाए, न एकात्म्यम विरोधात, वो हो ही नहीं सकते हैं। अभी जैसे अपने यहाँ तत् अतत, एक अनेक, और अभी सत असत की अपेक्षा में स्वद्रव्य परद्रव्य की बात चल रही है, अस्ति नास्ति समझ लीजिए। ये दोनों बिना अपेक्षा के एक साथ माने जाए तो हो ही नहीं सकते हैं, विरोधात। यहाँ जैसे दो भिन्न विवक्षाओं की बात कर रहे हैं, ऐसे वहाँ जितनी बार वो आ रहा है उसके पहले भाव अभाव एकांत, मुख्य रूप से जो प्रारंभ के सोलह कलश चल रहे थे, सोलह कारिकाएँ, उनमें अस्ति नास्ति का जो अनेकांत है, उसके संबंध में विरोधात नो नो एकात्म्यम उसके संबंध में था। फिर नित्य और क्षणिक या नित्यानित्यता है, भेदाभेद का है। अंत अंत में जो प्रकरण आ रहा था उसमें दैव और पुरुषार्थ संबंधी भी था, से बहुत सारे विभिन्न प्रकरण। तो जो प्रकरण चल रहा है उस प्रकरण के अनुसार उस श्लोक का अर्थ निकलेगा, शब्द वही के वही। ये भी एक प्रकार का स्याद्वाद है, शब्द वे के वे और अर्थ उसका अलग निकल रहा है। बहुत तर्क युक्तियां, कितनी कारिकाएं हैं पाठ्यक्रम में? साठ। हाँ, तो साठ पर कोई विषय पूरा हो रहा है या पूरा हो रहा है? तो वहां तक नित्यानित्य तक के विषय को अभी पढ़ते पढ़ते तर्क युक्तियां इतनी कठिन लग रही है, और जब इनकी टीका अष्टशती अष्टसहस्री इनको मूल पढ़ने में ही हमको कठिनाई लग रही है, तो फिर अर्थ ग्रहण करना और इनकी टीकाएं पढ़ना, कभी-कभी लगता है कि हम बड़े विद्वान हो गए, हो जाएंगे अभी, दीक्षांत हो जाएगा तो विद्वान हो गए। लेकिन सचमुच इनकी टीकाएं अष्टशती अष्टसहस्री वो तो और कठिन है, उसको तो अध्ययन करने वाले कष्ट सहस्री कहते हैं, माने उसका समझना और अत्यंत कठिन है। माने अपने आचार्यों ने अन्य मत अन्य दर्शनों ने जो एकांतपने से वस्तु की स्थापना करने की कोशिश की है और इतना बढ़िया पूरा महल खड़ा किया है, हवा महल, हवा में महल खड़ा किया हो वो वैसा, चूंकि अनेकांतात्मकता के बिना वस्तु की सिद्धि नहीं होती, और वो एक पक्ष एक बात को लेकर के और उस आधार से पूरा दर्शन खड़ा किया है, और इसलिए अपने आचार्यों ने बहुत तर्क युक्तियों से उनका खंडन किया है। अपना सौभाग्य समझना चाहिए कि उसमें से कुछ समझने और कदाचित समझाने का अवसर मिल जाता है। उसी तरह स्याद्वाद की चर्चा यहाँ आ रही है, और आपने जिनने ध्यान से श्लोक पढ़े होंगे उनको ये भी ख्याल में आ रहा होगा, न्याय दीपिका इत्यादि में बहुत सारे श्लोक उद्धृत किए हैं।
एक श्लोक तो मोक्षद्वार प्रकाशक रहस्यपूर्ण चिट्ठी उसमें भी उद्धृत किया हुआ था। तो ये सभी इन विद्वानों ने भी, पूर्ववर्ती आचार्यों ने भी इन सब का बराबर निश्चित रूप से अध्ययन किया हुआ है। अपना समय सार के आत्मख्याति टीका के परिशिष्ट में स्याद्वाद अधिकार की अपन चर्चा कर रहे हैं और जिसमें से तत् एक अनेक और स्वद्रव्य परद्रव्य, इन तीन युगलों की चर्चा अपनी हो गई थी। इससे आगे अपने को बढ़ना है। इससे आगे बढ़ने के लिए जो कल की चर्चा हुई थी उसका संक्षेप में यहाँ से पढ़ते हुए आज जो स्वक्षेत्र पर क्षेत्र संबंधी चर्चा आ रही है उसका सार अपन पहले पढ़ेंगे ही, ताकि भाव अपने ख्याल में आ जाए और फिर मूल में से बाद में पढ़ेंगे। जैसे दादा कहते हैं ना, क्या अंतिम क्या है, तात्पर्य यह है कि जो उसका जो तात्पर्य है वो ख्याल में आ जाए तो विषय आसानी से ख्याल में आ सकता है। अभी रिपीटेशन भी बहुत होगा, लेकिन अंतर जो आया है वो वो ख्याल में आना चाहिए। आगे विषय बदला है तो उसमें क्या अंतर आ रहा है वो वो ख्याल में आए। क्योंकि विषय गंभीर है इसलिए अनुशीलन में बहुत विस्तार से विश्लेषण किया है और उस विश्लेषण में पंडित जयचंद जी छाबड़ा का भावार्थ, पांडे राजमल जी की कलश टीका, बनारसी दास जी के छंद भी दिए हुए हैं और विशेषतया गुरुदेव के उसके ऊपर जो प्रवचन हुए हैं उनको बहुत विस्तार से दिया हुआ है। और गुरुदेव उनमें से भेद विज्ञान का प्रयोजन कैसे सिद्ध होता है, ये जो विशेष बात निकालते हैं वह भी मूल से पढ़ने जैसा है। अपन उतने विस्तार में जाएंगे तो पूरा होना भी मुश्किल है फिर, इसलिए अपन और अपने मूल से चलना है, इसलिए उतने विस्तार में अपन नहीं जा रहे हैं। कल के विषय को दोहराने के लिए जो कलश दो सौ बावन और दो सौ तिरपन हुए थे ना, स्वद्रव्य परद्रव्य संबंधी, इसके बाद के दो तीन पैराग्राफ।
वस्तुतः बात यह है कि पाँच सौ तिरसठ पेज पर, वस्तुतः बात यह है कि अनादिकाल से इस आत्मा ने निज भगवान आत्मा को तो देखा जाना नहीं और इंद्रियों के माध्यम से पर पदार्थों को ही देखा जाना है, इसलिए वह पर के अस्तित्व में ही निज का अस्तित्व अनुभव करता है। ज्ञान मात्र आत्मा है ना, स्वद्रव्य परद्रव्य, तो परद्रव्य को जाना और परद्रव्य को जाना तो उस परद्रव्य से ही अपना अस्तित्व मान लिया, क्योंकि अपना स्वद्रव्य जानने में नहीं आया इंद्रिय ज्ञान की वजह से, और इसलिए वह पर के अस्तित्व में ही निज का अस्तित्व अनुभव करता है। इस प्रकार स्वयं के अस्तित्व से इनकार करने वाला अज्ञानी नाश को प्राप्त होता है। इसी प्रकार निज आत्मा को नहीं जानने वाले कुछ अज्ञानी अपने आत्मा को सर्वद्रव्य मानकर अपने में जो पर का नास्तित्व है उसे इनकार कर देते हैं। पर जानने में आ गया ना तो वो भी सब ज्ञानमय हो गया। ज्ञेय जितने थे वह पर द्रव्य था, वह भी जानने में आने के कारण से स्वद्रव्य में वह भी स्वद्रव्यमय हो गया। इस तरह मान करके अपना स्वयं का नाश करते हैं। अपने में जो इसी प्रकार निज आत्मा को नहीं जानने वाले कुछ अज्ञानी अपने को सर्वद्रव्य में मानकर अपने में जो पर का नास्तित्व है उसे इनकार कर देते हैं। स्वयं को जानने देखने वाले, स्वयं का अनुभव करने वाले स्यादवादी ज्ञानी वे एकांती थे और ये स्यादवादी हैं। तो स्यादवादी है, दोनों पक्षों को बराबर जानते हैं और निज आत्मा को भी जानते हैं। अज्ञानी अपने आत्मा को स्वयं को जानने देखने वाले, स्वयं का अनुभव करने वाले स्यादवादी ज्ञानी स्वयं का अस्तित्व स्वयं से स्वीकार कर और समस्त परद्रव्यों का स्वयं में अभाव स्वीकार कर आनंद से निज भगवान आत्मा में रमन करते हैं और सुखी रहते हैं। तो स्वद्रव्य से अस्ति और परद्रव्य से नास्ति, इन बोलों की अपेक्षा से बात की है। अब स्वक्षेत्र परक्षेत्र संबंधी चर्चा है, गद्य में भी है और पद्य में भी है। अपन गद्य पढ़ेंगे पीछे और कलश भी पढ़ेंगे। पहले इनका विशेष जो है वो पढ़ लेते हैं नीचे बाद में, कलशों के बाद, कलशार्थ श्लोकार्थ के बाद का।
इस प्रकार इन कलशों में यही कहा गया है, कुछ अज्ञानी तो अपने से भिन्न क्षेत्र में रहे हुए ज्ञेयों को जानने वाले ज्ञान को पर क्षेत्र रूप ही मानकर स्व क्षेत्र के अस्तित्व से इनकार कर देते हैं। क्या किया ज्ञान ने? जो पर क्षेत्र में द्रव्य है, वो पर क्षेत्र उनको ज्ञेय बनाया। तो पर क्षेत्रों को ज्ञेय बनाया तो मानो पर क्षेत्र रूप ही हो गया। और पर क्षेत्र रूप हो गया तो स्वक्षेत्र रहा कहाँ? इसलिए स्वक्षेत्र से इनकार कर देते हैं, वो एकांति। और कुछ लोग दूसरी तरफ़, और कुछ लोग स्वक्षेत्र में रहने की भावना से पर क्षेत्र में रहने वाले ज्ञेयों के वमन के साथ साथ उन्हें जानने वाले ज्ञान का भी वमन कर देते हैं। हमें तो स्वक्षेत्र में रहना है, पर क्षेत्र से भिन्न ही रहना है। तो पर स्वक्षेत्र में रहना है तो पर क्षेत्र जो अपने जानने में आया, पर क्षेत्र जो का ज्ञान बना, ज्ञेय बना, तो अपने में जो ज्ञेय बन रहा है उससे भी इनकार कर देते हैं, पर क्षेत्र संबंधी तो ज्ञान का ही इनकार कर देते हैं। तो ज्ञान का इनकार किया तो फिर अपने ही नाश किया। इस प्रकार दोनों एकांतवादी नाश को प्राप्त होते हैं, किंतु स्यादवादी स्वक्षेत्र से अपना अस्तित्व स्वीकार करते हुए पर क्षेत्र में रहे हुए ज्ञेयों को जानकर भी उनसे अपना नास्तित्व स्वीकार करके उन्हें जानने वाले ज्ञान को नहीं छोड़ते हैं। एक तो पर क्षेत्र मैं हो गया ऐसा मानता है, और दूसरा पर क्षेत्र जानने में आ गया तो हमारा ज्ञान जैसे मलिन हो गया कह रहे थे, यहाँ स्वक्षेत्र में नहीं रहा, हमारा स्वक्षेत्र कहाँ रहा, इसलिए उस ज्ञान से इनकार करते हैं। लेकिन वे पर क्षेत्र को जानते भी हैं और उस पर क्षेत्र को जानने वाले ज्ञान को तो अपना स्वभाव इसलिए छोड़ते नहीं हैं। इस प्रकार भी जीवित रहते हैं। उक्त संपूर्ण कथन में मूल बात यह है कि ज्ञान स्वभावी भगवान आत्मा के ज्ञान में पर क्षेत्र रूप ज्ञेय झलकते हैं और उन्हें देखकर यह अज्ञानी जीव या तो स्वयं को पर क्षेत्र रूप मान लेता है या पर क्षेत्र को निज रूप मान लेता है। इसकी यह मान्यता ही अज्ञान है, एकांत है। स्याद्वादी ज्ञानी यह जानते हैं पर ज्ञेयों के क्षेत्र, प्रदेश या आकार जीव के ज्ञान में झलकते तो हैं, पर न तो वे जीव रूप होते हैं और न जीव ही उन रूप होता है। ज्ञान उन्हें जानता तो है पर उन रूप नहीं होता। इसी प्रकार पर क्षेत्र रूप ज्ञेय ज्ञान में झलकते तो हैं पर वे भी ज्ञान रूप नहीं होते।
ज्ञान पर क्षेत्र को जानकर भी स्वक्षेत्र में रहता है और पर क्षेत्र रूप ज्ञेय ज्ञान में झलक कर भी अपने क्षेत्र में ही रहते हैं, ज्ञान के क्षेत्र में नहीं आते। इस प्रकार ज्ञान और उसमें झलकने वाले परज्ञेय दोनों की सत्ता और क्षेत्र पृथक पृथक ही है। सत्ता की बात क्यों की यहाँ? सत्ता की बात क्यों की? कि दोनों की सत्ता और क्षेत्र पृथक पृथक है। दोनों बातें क्यों की? क्योंकि वास्तव में तो ये स्वचतुष्टय और स्वचतुष्टय की अपेक्षा सत्ता और पर चतुष्टय की अपेक्षा असत्ता। तो ये सत्ता असत्ता के भेद की बात चल रही है। किसी बात को कहने के लिए पूरी तरह से निषेध करना हो किसी बात का ना तो ऐसा दृढ़ता करना हो तो उसके टुकड़े करके भी लिखा भी जाता है, कहा भी जाता है। लेन देन होता है और उसके ऊपर जो नोटरी या वो बनाते हैं तो उसमें ऐसा लिखा जाता है, एक लाख रुपया लिए, दिए, जिसके आधे पचास हज़ार होते हैं और उसके भी चौथाई समझ लो और उसके आधे पच्चीस हज़ार होते हैं। तो ये क्या लिखने की क्या ज़रूरत है, इससे क्या होगा? वो एक लाख में कोई एक बिंदी गड़बड़ करने की कोशिश करेगा एक जगह तो उतने से बात नहीं चलेगी ना, वो पचास वाले में भी करना पड़ेगी, फिर पच्चीस वाले में भी करना पड़ेगी, तब तब सुधर पाएगा वो। तो दृढ़ता के लिए ऐसे ही अस्ति नास्ति, तो जो अस्तिपना, जो चतुष्टयपन, स्वचतुष्टय, इसके चार कौन कौन से चतुष्टय के चार एंगल कौन कौन से हैं? कौन कौन से चार हैं? स्वद्रव्य, स्वक्षेत्र, स्वकाल, स्वभाव। इनमें चार है ना, तो चारों का वस्तु में जो स्थान, वैसे तो हर एक का सेंट परसेंट है, लेकिन चार हिस्से किए तो समझ लो पच्चीस पच्चीस परसेंट हुआ। उसमें स्वक्षेत्र जो है वह उस द्रव्य के अपने जो प्रदेश हैं, जिसको द्रव्य संग्रह में, तत्वार्थ सूत्र में हर एक के प्रदेश बताया ना, होंती असंख्या जीवे धम्मा धम्मे अनंत आयासे मुत्ते तिविहप देसा काल से गौण तेन सो काओ, तो हर एक के जो प्रदेशों की संख्या बताई है ना, वो उसका स्वक्षेत्र है, उसके प्रदेश। और प्रति समय परिणमित होने वाले पर्याय, काल की अपेक्षा वो पर्याय, वो अनादि अनंत प्रति समय परिणमित होने वाले, वो वो उसका स्वकाल है। और उसमें जितने अनंत गुण है, धर्म है, शक्तियाँ हैं, वो वो सब उसका स्वभाव है। क्षेत्र हो गया, काल हो गया, भाव हो गया। अब स्वद्रव्य क्या है? स्वद्रव्य क्या है? क्षेत्र हो गया, काल हो गया, भाव हो गया। गुण पर्याय व द्रव्यम, तो गुण पर्याय, अनंत गुण भाव, पर्याय में दोनों ले ले, प्रदेश भेद भी ले लो, काल भेद भी ले लो, ये सब आ गए, इनका समूह रूप द्रव्य हो गया। तो द्रव्य तो पूरी वस्तु हो गई ना चतुष्टयात्मक, लेकिन उसमें एक अंश, एक एंगल स्वद्रव्य लिया है, वो क्या है? ना जी? माने वो वो उसका उसका स्वरूप ही बड़ा विचित्र है। आप जब अलग अलग दो दो उनके भेद करते हैं प्रमाण की दृष्टि से, वह स्वद्रव्य की अपेक्षा सामान्य विशेषात्मक है, क्षेत्र की अपेक्षा भेदाभेदात्मक है, काल की अपेक्षा नित्यानित्यात्मक है और भाव की अपेक्षा एकानेक है। अब वो जो सामान्य विशेषात्मक कह दिया, कौन सा सामान्यपना, कौन सा विशेषपना, ये इन सबको भी उसमें लिया जा सकता है। जो अभेद नित्य और एक है, ये, ये भी एक सामान्यपना है। द्रव्य जिनमें ये क्षेत्र प्रदेश और ये सब रहते हैं, इनका आधारभूत वह द्रव्य अकेली जगह है, तो जगह किसी वस्तु किसी की तो होगी ना, ऐसा थोड़ी अकेला जगह होगी खाली, ऐसा कैसे हो सकता है? अकेला परिणमन, पर्याय अवस्था, अकेले गुण कहाँ रहेंगे? तो उसका आधारभूत वह द्रव्य के रूप में अकेला द्रव्य हो और उसमें कुछ नहीं है तो तो भी पूरी वस्तु कैसे बनेगी? ऐसा पूरे चतुष्टयात्मक मिलकर के द्रव्य बना हुआ है, इसलिए वो किसी एक होता ही नहीं है। न तो अकेला द्रव्य होता है, न अकेला क्षेत्र हो सकता है, न अकेला काल, न अकेला भाव होता ही नहीं है। होते तो चारों हैं, लेकिन चारों के दृष्टि से लेते हुए हरेक के स्वपने से, स्वद्रव्यपने, स्वक्षेत्रपने, स्वकालपने और स्वभावपने तो सत है, वो वस्तु उसकी सत्ता है, और परद्रव्य क्षेत्र काल भावपने असत्ता है। तो किसी पर भी जाएंगे वो सत असत ही आएगा।
स्वद्रव्य परद्रव्य से भी सत असत, स्वक्षेत्र पर क्षेत्र की अपेक्षा से भी, उसकी दृष्टि से भी स्वक्षेत्र से सत, पर क्षेत्र से असत। इसलिए यहाँ सत्ता भी कहा और क्षेत्र भी पृथक पृथक है। क्षेत्र पृथक पृथक है माने सत्ता पृथक पृथक है। बल्कि जब दो द्रव्यों का पृथकपना बना बताना होता है तब जैसे प्रवचन सार में पृथकत्व और अन्यत्व दो शब्दों का प्रयोग किया, पृथकत्व और अन्यत्व, पृथक पृथक होना और अन्य अन्य होना, ये इन दोनों शब्दों के भाव अलग अलग है। पृथकत्व का लक्षण अलग है और अन्यत्व का लक्षण अलग है। पृथकत्व कहाँ है? वह प्रदेश भिन्न, जिनके प्रदेश भिन्न भिन्न है उनमें पृथकता है, और प्रदेश भिन्न भिन्न है का अर्थ है क्षेत्र भिन्न भिन्न है। तो जिनके क्षेत्र अलग अलग, जब क्षेत्र अलग है तो निश्चित रूप से द्रव्य भी अलग है, काल भी अलग है और भाव भी अलग है, लेकिन वह क्षेत्र की मुख्यता से बात की। और अन्यत्व कहाँ कहा? प्रदेश एक है, प्रदेश भिन्नता नहीं है, लेकिन स्वरूप भेद है, स्वभाव भेद है, लक्षण भेद है। अविभक्त पद, अविभक्त पदे सत्तम का अविभक्त प्रदेश, आत्मा में रहने वाले ज्ञान, दर्शन, चारित्र, सुख भिन्न भिन्न है कि अभिन्न है? अब, अब भिन्न भिन्न अभिन्न में भेदाभेद तो हो जाएगा, पृथक पृथक है कि अन्य अन्य है? वो, वो अन्य अन्य इसलिए कहते हैं, ज्ञान गुण के जो असंख्यात प्रदेश, जिन असंख्यात प्रदेशों में रह रहा है, उन्हीं असंख्यात प्रदेशों में दर्शन, चारित्र सब, उन सब का वो अभी प्रदेश भिन्नता का नहीं होना, वो वही प्रदेश है। अब ये वो पर क्षेत्र की जो बात आ रही ना, इसमें इस बात को भी लिया गुरुदेव ने, इस बात को भी स्पष्ट किया। देह में आत्मा रह रहा है कि आत्मा में आत्मा रह रहा है? कहाँ रहता है? देह में आत्मा है कि नहीं है? अरे देह में आत्मा है कि नहीं? ये सामने देह बैठी, इसमें आत्मा है कि नहीं है? है। दुनिया तो कहती देह में आत्मा है, कहते नहीं देह में आत्मा नहीं है, तो आत्मा आत्मा में है। और देह कहाँ है? कि देह देह में है। तो देह और आत्मा भिन्न भिन्न क्यों है? ये एक क्षेत्र में होते हुए, एक क्षेत्रावगा होते हुए भी भिन्न भिन्न क्यों है? क्योंकि वहाँ के प्रदेश भिन्न हैं, दोनों के प्रदेश भिन्न भिन्न हैं। वो अपने क्षेत्र में रह रहा है, वो अपने क्षेत्र में रह रहा है, दोनों स्वतंत्र अपने अपने क्षेत्र में रह रहे हैं, एक साथ रहते हुए भी।
और आत्मा में रहने वाले अनंत गुण, अब वे वे भी तो अलग अलग है ना, कि नहीं अलग अलग नहीं है। एक द्रव्य के, एक ही द्रव्य के भाव है तो वह अन्य अन्य कहलाएँगे, पृथक पृथक नहीं कहलाएँगे। तो ये ये क्षेत्र सत असत इन सब की अपेक्षा से इस तरह से इसे समझ लेना चाहिए। पहले स्वक्षेत्र पर क्षेत्र संबंधी गद्य पढ़ लेते हैं, पेज नंबर 555 पर। सात आठ सात आठ नंबर के बिंदु। यदा परक्षेत्रगत ज्ञेयार्थ परिणमनात् परक्षेत्रेण ज्ञानम सत प्रतिपद्य नाशम उपैति, तदा स्वक्षेत्रेण अस्तित्वं द्योतयन् अनेकांत एव तम उज्जीवयति। परक्षेत्रगत ज्ञेयार्थ परिणमनात्, अर्थात पर क्षेत्र में स्थित ज्ञेयों को जानने रूप से परिणमित हुआ जाना, पर क्षेत्र में स्थित पदार्थों को जाना, तो पर क्षेत्र में स्थित पदार्थों को जानने पर पर क्षेत्रेण ज्ञानम सत, बने हमारा ज्ञान स्वयं स्वरूप से है, लेकिन पर क्षेत्र रूप हो गया ऐसा समझ लिया, या पर क्षेत्र से ज्ञान हुआ, पर क्षेत्र से ज्ञान हुआ ऐसा यदि माना। कलशों की टीका शुभचंद्र आचार्य ने लिखी ना, कलशों पर टीका लिखी शुभचंद्र आचार्य ने, क्या नाम है उसका? अध्यात्म, अध्यात्म तरंगिणी, हम्म, परम अध्यात्म तरंगिणी, परम अध्यात्म तरंगिणी। उस टीका में ये जो पर क्षेत्रेण ज्ञानम सत प्रतिपद्य नाशम उपैति, वो ये जो एकांत लिए हैं, जैसे उनतालीस से तैतालीस गाथाओं में अपाणमयानंता परपवादिनों के ही, जो आत्मा को नहीं जानते ऐसे परात्मवादी किसी न किसी पर को आत्मा मानते हैं, कोई अध्यवसान भावों को, कोई नो कर्म को, कोई कर्मों के समूह को, कोई कर्म और जीव के मिले हुए रूप को, ऐसे जो विभिन्न मत लिए, वहाँ किसी मत का उल्लेख नहीं किया है। ऐसी मान्यता किस मत की है, अन्य मत की, एकांत वाले मत की। लेकिन पंडित जयचंद जी छाबड़ा सप्तदशांगी टीका लिखने वाले, मनोहर लाल जी वर्णी, इन्होंने उल्लेख किया हुआ है ये, लेकिन उन्होंने भी स्पष्ट ये नहीं कहा इस मत की ये मान्यता है, इस मत से मिलती जुलती, इस मत जैसी ये मान्यता है। यहाँ भी जो एकांत लिए गए हैं, ये एकांत भी किसी न किसी मत से मिलते हुए हैं। वो अज्ञानी ऐसा लग रहा है ऐसे कौन है, तो ऐसी मान्यता वाले एकांत मत रखने वाले दर्शन है ऐसे।
यहाँ इस चर्चा के संदर्भ में दर्शन लिया है जो सन्निकर्ष को प्रमाण मानते हैं। कौन है, कौन से दर्शन वाले? नैयायिक सन्निकर्ष को प्रमाण मानते। सन्निकर्ष के प्रमाण पने में क्या उनका हेतु है? इंद्रियार्थ पदार्थ संबंध संभवानंतरम मने इंद्रिय और पदार्थ का संबंध स्थापित होने पर ही ज्ञान होता है, उसके बिना ज्ञान हो नहीं सकता है। माने स्पर्श करके, संबंध स्थापित करके वो सन्निकर्ष, निकटता, उसके बिना नहीं होता है। और अपने आचार्यों ने मना किया ना, नियम यदि प्रमाण या लक्षण बना रहे हैं तो सब में घटित होना चाहिए। लेकिन चक्षु आँख के साथ वह सन्निकर्ष घटित नहीं होता है। आँख के साथ यदि सन्निकर्ष हो जाए तो उल्टा, आँख के साथ यदि पदार्थ का स्पर्श हो जाए तो उल्टा ज्ञान नहीं होता है। इसलिए उसकी तो दूरी रहकर ही ज्ञान हो सकता है। तो सब में घटित नहीं हुआ, इसलिए सन्निकर्ष को नहीं माना। छू करके जानने वाली बात नहीं है। ये परक्षेत्रगत, इससे जो ज्ञान मान रहे वो इस, इससे स्वीकार कर रहे हैं। इसका मतलब ज्ञान ने वहाँ क्षेत्र में जाकर उसे स्पर्श किया, तब ज्ञान हुआ, उससे ज्ञान की सत्ता है। यदि वह जाकर छुएगा नहीं तो उसका ज्ञान ही नहीं हो सकेगा। इस तरह से जो परक्षेत्र छूने की अपेक्षा मान रहा है, उसको यह कहना चाहते कि नहीं, उसके कारण ज्ञान की सत्ता नहीं है, उसके कारण ज्ञान नहीं हुआ है। वह ज्ञान तो अपने स्थान पर रहकर बिना छुए ही, बिना उसका स्पर्श किए ही उसका अपना स्वयं का अस्तित्व स्वक्षेत्रेण, इसलिए वह स्वक्षेत्र की अपेक्षा से उसका अस्तिपना है। वो एकांत से मान रहा है और यहाँ अनेकांत से ये कहते हैं कि नहीं, स्वक्षेत्र अपने क्षेत्र में रहकर जानता है, इसलिए वह स्व अनेकांतपना प्रकाशित करता हुआ जीवित रहता है। अब दूसरी तरफ, यदा तु स्वक्षेत्रे भवनाय परक्षेत्रगत गेयाकार त्यागेन ज्ञानम तुच्छीकुर्वन् आत्मानं नाशयति। वो कहता हमें परक्षेत्र में नहीं जाना है, हमें तो अपने स्वक्षेत्र में ही रहना है। तो स्वक्षेत्रे भवनाय, अपने क्षेत्र में होने के लिए, रहने के लिए, तो उसके लिए परक्षेत्रगत गेयाकार त्यागीन, तो पर क्षेत्र में स्थित जो गेय है उनका ज्ञान तो अपने में आ रहा है ना, गेय आकार। आकार का मतलब अब चूँकि यहाँ क्षेत्र है इसलिए वो आकार भी है यहाँ, जो प्रदेशत्व गुण के कारण उनका विशिष्ट आकार बन रहा है, वो आकार भी है और उनका स्वरूप भी है। खट्टा मीठा चरपरा, यदि ये जानने में आ रहा है, इसको भी आकार कहते हैं।
नींबू कैसा है? खट्टा है। तो नींबू का खट्टा आकार, शक्कर कैसी है? मीठी है। तो मीठे पने का ज्ञान होना, जब हमने शक्कर मीठी है ऐसा जाना तो हमारा ज्ञान मीठे के आकार हुआ, अर्थात मीठे के जानने रूप परिणमित। इस प्रकार से भी गेयाकारपना हो सकता है और उसका जो अपना विशिष्ट आकार है वो भी जानने में आता है। प्रत्यभिज्ञान में प्रातियोगिक प्रत्यभिज्ञान, प्रत्यभिज्ञान के भेदों में एक प्रातियोगिक प्रत्यभिज्ञान भी कहा। क्या है प्रातियोगिक प्रत्यभिज्ञान? इदम अस्मात् दूरम इत्यादि दिया ना। पेड़ दो सामने खड़े हैं, अब ये ये पेड़ छोटा है और ये पेड़ बहुत बड़ा है। अब ये जो ये छोटा ये बड़ा, ये भी आपके चित्त में आकार आया, ये भी आकार है उनका, ये ये आकार प्रकार जो उनका ख्याल में आ रहा है, ये आकार प्रकार। पानी तेज गरम और कम गरम, ये बहुत तेज गरम है और ये कम गरम है, ये, ये भी एक तुलना है। तो आपके ये कम अधिक पने का भी ख्याल में आया, ये भी एक तरह का आकार है। तो माने मेरा कहने का अर्थ वो बाहर का आकार हो वही आकार नहीं समझना, उनका जो जैसा स्वरूप है उसको भी आकार कहते हैं। यहाँ दोनों तरह से लेना, पर क्षेत्रगत गेयाकार, जो पर क्षेत्र में स्थित गेय है उनका आकार, तो उनका प्रदेश की अपेक्षा, प्रदेशत्व गुण की अपेक्षा जो आकार बना है उसका जानना, या उसका पर क्षेत्र में स्थित है उनके संबंध में ज्ञान करना, ये दोनों के लिए। लेकिन कहले हमें नहीं करना है। क्यों? यदि ज्ञान उनमें चला गया तो फिर अपन स्व क्षेत्र में नहीं रह पाएंगे, ज्ञान का नाश हो जाएगा। इसलिए उनके जानने से इनकार करता है, वो भी कहते हैं अपना नाश करता है। यदा स्वक्षेत्रे भवनाय पर क्षेत्रगत गेयाकार त्यागेन ज्ञानम तुच्छी कुर्वन्, वो उनको नहीं जाना, उनको नहीं जानना। तो ज्ञान का तो स्वभाव है जानना सबको, तो आपने उसे रोका तो उसे तुच्छ बना दिया, हीन बना दिया, छोटा बना दिया, या नहीं जानने रूप परिणमने से नाश ही कर दिया। इति आत्मानं नाशयति, ऐसा करते हुए आत्मा का नाश करता है। तदा स्वक्षेत्रे एव ज्ञानस्य परक्षेत्रगत गेयाकार परिणमन स्वभावत्वात् परक्षेत्रेण नास्तित्वं द्योतयन् अनेकांत एव नाशयितुं न ददाति। तब स्याद्वाद अनेकांत ये कहता है तुम जो जान रहे हो ना तो अपने स्वक्षेत्र में रहकर उन पर क्षेत्रों का ज्ञान करते हुए जान सकते हो, ज्ञान हो सकता है स्वक्षेत्र में रहते हुए। इसके कारण से वे तुम्हारे रूप होने वाले नहीं, तुम्हारे अंदर घुस नहीं जाएँगे और घुस करके तुम्हारा क्षेत्र लूटने वाले नहीं है कि हमें अपने क्षेत्र में रहना है, नहीं तो वो आकर के प्रवेश करके हमारा क्षेत्र लेकर के जाएँगे। ऐसी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। स्वक्षेत्रे एव ज्ञानस्य, अपने क्षेत्र में रह करके ही ज्ञान का पर क्षेत्रगत गेयाकार परिणमन स्वभावत्वात्। पर क्षेत्र में रहे हुए पदार्थों के जानने का अपनी जगह रहकर सहज स्वभाव है। अनंत सिद्ध परमेष्टि लोक के अग्रभाग में विराजमान है। तो तीन लोग पूरा जानते हैं ना, तो नहीं वो ऊपर बैठकर देख रहे हैं इसलिए दिख रहा है उनको। उसके बाहर जो अनंत अलोकाकाश है वो भी उनका गेय बन रहा है ना, तो वे तो अपन ने सिद्ध भगवान ले लिया कि नहीं। अनंत भगवान को केवल ज्ञान प्रकट हुआ, अभी मध्य लोक में स्थित है। तो सब सब यहाँ बैठ करके ही जहाँ है वहाँ सारे लोकालोक का ज्ञान हो रहा है ना, और इसीलिए तो उनको सर्वगत भी तो कहा, जानने की अपेक्षा सर्वगत कहा। अब वो सर्वगत ये घबरा है नहीं, सर्वगत हो जाएगा तो तो फैल गया, फैल गया तो नष्ट हो जाएगा। स्व क्षेत्र में रहकर उन सारे पर क्षेत्रगत गेयाकारों को जानने का स्वभाव, गेयाकार परिणमन स्वभावत्वात्। गेयाकार परिणमन का अर्थ उन गेयों के जानने रूप परिणमना, ये स्वभाव है अपने क्षेत्र में रह करके, अपनी जगह रह करके। इसलिए पर क्षेत्रेण नास्तित्वम, पर क्षेत्र में जाना नहीं पड़ा, पर क्षेत्र यहाँ आए नहीं और पर क्षेत्र से इसकी नास्ति पनाही है। ये द्योतयन, ये स्पष्ट करते हुए अनेकांत एव नाशयितुम न ददाति, अनेकांत ही जीव को नष्ट नहीं होने देता है। अब इससे संबंधित कलश भी पढ़ लेते हैं, दो सौ चौवन और पचपन। अब इतना पढ़ लिया तो बहुत कुछ ख्याल में आएगा। अब तो एक तरह से अर्थ ही करना है इनका। भिन्न क्षेत्र निषण्ण बोध्य नियत व्यापार निष्ठ सदा सीदत्येव बहि पतन्तमभित पश्यन् पुमांसं पशु स्वक्षेत्रास्थितया निरुद्धरभस स्याद्वादवेदी पुनः तिष्ठत्यात्मनिखात बोध्य नियत व्यापारशक्तिर्भवन्। स्वक्षेत्रस्थितये पृथग्विधपर क्षेत्रस्थितार्थोज्जनात् तुच्छीभूय पशुः प्रणश्यति चिदा कारान् सहार्थैर्वमन् स्याद्वादी तु वसन् स्वधाम्नि पर क्षेत्रे विदन्नास्ति ताम् त्यक्तार्थोऽपि न तुच्छतामनुभवत्याकारकर्षि परान्। भिन्न क्षेत्र निषन्न बोध्य नियत व्यापार निष्ठा। भिन्न क्षेत्र में, अब अब भिन्न क्षेत्र का अर्थ आकाश की अपेक्षा भिन्न क्षेत्र में होना ज़रूरी नहीं है। जीव देह को जान रहा है, जीव अपनी देह को जान रहा है, सम्यक दृष्टि ज्ञानी अपनी देह को जान रहा है तो उसका देह का जानना भिन्न क्षेत्रवर्ती पदार्थ का जानना है। कहाँ है वो तो एक क्षेत्रावगाह है तो आकाश की अपेक्षा एक क्षेत्रावगाह है, लेकिन दोनों के प्रदेश भिन्न भिन्न इस अपेक्षा से भिन्न क्षेत्र है। समझने के लिए तो यहाँ सीधा सीधा बाहर वाले पदार्थ ही ले लिए जाए तो भिन्न क्षेत्र, अलग क्षेत्र में जो है, भिन्न क्षेत्र निषन्न माने आसन्न है, स्थित है, ऐसे बोध्य माने ज्ञेय, जानने में आने वाले पदार्थ, और उनके नियत व्यापार निष्ठा, उनके जानने के व्यापार में जो लगा हुआ है, सदा सीदतेव बही पतंतम अभित पश्यन पुमांसम पशु। पशु अज्ञानी एकांतवादी जो उसी को उन, उन रूप हुए ज्ञान को उस रूप ही हो गया ऐसा मानने से बही पतंतम अभित सर्व ओर से बाहर चला गया ज्ञान, उनको जानने में लगा ना पर क्षेत्र में स्थित पदार्थों को, तो बाई ही चला गया ऐसा मानकर पुमांसम सीदति। चैतन्य स्वरूप आत्मा ज्ञान स्वरूप पुरुष है, उसे वह सीदति नष्ट हुआ ऐसा मानता है, समझता है। तब स्याद्वाद वेदी ये कहते हैं स्वक्षेत्रास्तितया निरुद्ध रभसः। वो स्वक्षेत्र की अस्थि है ना, भैया परक्षेत्र में गया नहीं है, तो स्वक्षेत्र की अस्थिता बताते हुए निरुद्ध रभसा, उसका लग रहा है बाहर जा रहा है वेग से, उसे रोक कर बुद्धि से जा रहा है, पदार्थ तो कहीं जा नहीं रहा है, न ज्ञान जा रहा है न जीव जा रहा है, ऐसा जो मान रहा है उसका निषेध करते हुए स्याद्वाद वेदी पुनः तिष्ठत्यात्म निखात बोध नियत व्यापार शक्तिर्भवन।
अपने में ही स्थित रहता है। कैसे? जो बोध्य नियत व्यापार शक्ति भवन, उन पदार्थों का ज्ञान तो करता है पर क्षेत्र में स्थित, उनको जानते हुए अपने क्षेत्र में रहता है। पर क्षेत्र में स्थित पदार्थों को जान रहा है, पर क्षेत्र रूप हो नहीं रहा है, वह पर क्षेत्र से नास्ति है और स्व क्षेत्र से अस्ति, या स्व क्षेत्र की अस्थि की मुख्यता कर रहे हैं, वह स्व क्षेत्र से अस्ति है, ऐसे अपनी अस्तिता को जानकर उन पर क्षेत्र के पदार्थों को जानता हुआ आराम से रह रहा है, अपना नाश नहीं करता है। और दूसरा विरुद्ध दूसरे वाले स्वक्षेत्र स्थित, अपने क्षेत्र में हमें रहना है, इसलिए पृथक विद पर क्षेत्र स्थित अर्थ उज्जनात्, इसलिए पृथक भिन्न, उसमें जो स्थित पर क्षेत्र स्थित पदार्थ है उनको छोड़ो, उनको मत जानो, उनको जानने में चले गए, वो अपने ज्ञान में आ गए तो हम अपने स्वक्षेत्र में नहीं रह पाएँगे, इसलिए हमें स्वक्षेत्र में रहना है। स्वक्षेत्र स्थित अपृथक विद पर क्षेत्र स्थित, भिन्न क्षेत्र में रहने वाले उन पदार्थों को उज्जनात् छोड़ देने से, उनको जानने में मत उलझो, उनको नहीं जान सकते हो। तुच्छी भूय पशु प्रणश्यति, वो तुच्छ हो करके अपना नाश करता है। क्यों? उसने क्या किया? अकेले पदार्थों को नहीं छोड़ा, चिदाकारान सहार्थई वर्मन, वो उन पदार्थों का यहाँ जो आकार बन रहा था ज्ञान में, उनको भी उसने छोड़ दिया। उनको भी मत जाने, पर क्षेत्र वाले हैं ना, तो उनको जानेंगे तो अपना स्वक्षेत्र नहीं रहेगा। ऐसा मान करके उन पदार्थों के अपने में होने वाले ज्ञान का भी निषेध कर दिया। ऐसे निषेध करने वाले को, ऐसे एकांत मानने वाले को स्याद्वादी क्या कहते हैं? स्याद्वादी तो वसन स्वधामनी, स्याद्वादी तो अपने धाम में स्वक्षेत्र में रह ही रहे हैं, वहाँ रहते हुए वो घबराते नहीं हैं। जगत के बाह्य पदार्थों के सारे के सारे आकार भी ज्ञान में आ जाए तब भी क्यों नहीं घबराते? पर क्षेत्रे विदन नास्तिताम, पर क्षेत्रे विदन नास्तिताम, वो जो पर क्षेत्र है उनकी नास्तिता को वे जानते हैं, पर क्षेत्र की हमें नास्ति है, इस बात को वे जानते हैं। त्यक्तार्थोपि न तुच्छताम अनुभवत्याकार कर्षी परान, पर क्षेत्र से नास्ति है ना, इसलिए वो जो पर क्षेत्र में स्थित पदार्थ है उनको तो त्यक्त पदार्थ छोड़ दिए, लेकिन न तुच्छताम अनुभवती, तुच्छता का अनुभव नहीं करते हैं। आकार कर्षी परान, वो पर संबंधी आकार, उनका हमारे में ज्ञान हो रहा है ना, उसको स्वीकार करते हैं, उनके ज्ञान को स्वीकार करते हैं, पर क्षेत्र को अपने में स्वीकार नहीं करते, क्योंकि पर क्षेत्र से नास्ति है।
तो अपने स्वक्षेत्र में रहने के लिए पर क्षेत्र के पदार्थों के ज्ञान का भी निषेध करते हैं। तो स्यादवादी कहते हैं इसकी आवश्यकता नहीं है, हम अपने में रहकर पर क्षेत्रगत पदार्थों को भी जान सकते हैं अपने सहज स्वभाव से, इसलिए वे निश्चिंत रहते स्यादवादी अनेकांतवादी। श्लोकार्थ पढ़ते हैं। सर्वथा एकांतवादी अज्ञानी अपने से भिन्न क्षेत्र में रहे हुए ज्ञेय पदार्थों के साथ आत्मा का जो सहज सुनिश्चित ज्ञेय ज्ञायक संबंध है उसमें प्रवर्तता हुआ, ये व्यापार निष्ठा है ना, ये प्रवर्तन, उसमें प्रवर्तता हुआ आत्मा को संपूर्णतः बाहर पड़ता देखकर, माने बाहर ही चला गया देखकर, स्वक्षेत्र से आत्मा का अस्तित्व न मानकर नाश को प्राप्त होता है। बाहर चला गया तो आत्मा कहाँ बचेगा? किंतु स्वक्षेत्र के अस्तित्व में रुके हुए वेग वाले स्यादवादी तो आत्मा में प्रतिबिंबित ज्ञेयों में निश्चित व्यापार की शक्ति वाले होकर टिके रहते हैं, जीवित रहते हैं, नाश को प्राप्त नहीं होते। आत्मा में प्रतिबिंबित ज्ञेयों में निश्चित व्यापार की शक्ति वाले गए नहीं है पर पदार्थों में, पर क्षेत्र में गया नहीं है। कहाँ है कि स्वक्षेत्र में वे जो अंतर प्रतिबिंबित ज्ञेय हो रहे ना पर क्षेत्र वाले भी, उनको जानते हुए शक्ति वाले होकर टिके रहते हैं। क्यों? स्वक्षेत्र से तो अस्थि है ना, भले ही पर क्षेत्र को जान रहे हैं लेकिन स्वक्षेत्र से अस्थि है, ऐसा जानकर वो टिके रहते, नाश को प्राप्त नहीं होते। अब दूसरी एकांत वाले, दूसरी तरफ वाले, सर्वथा एकांतवादी अज्ञानी स्वक्षेत्र में रहने के लिए अपने से पृथक पर क्षेत्र में रहे हुए अनेक प्रकार के ज्ञेय पदार्थों को छोड़ने से ज्ञेय पदार्थों के साथ चैतन्य के आकारों का वमन करता हुआ तुच्छ होकर नाश को प्राप्त होता है। तो पर क्षेत्र के पदार्थों को नहीं छोड़ा, उन संबंधी अपने ज्ञान का भी निषेध किया। भी ज्ञान तो अपना है, तो तुमने ज्ञान का निषेध किया तो अपने आप को नाश को प्राप्त कर लिया। किंतु स्यादवादी तो स्वक्षेत्र में रहते हुए पर क्षेत्र में अपना अस्तित्व जानते हुए पर क्षेत्र स्थित ज्ञेय पदा ज्ञेय पदार्थों को छोड़ते हुए, पदार्थों को तो छोड़ा, पदार्थ को अपने रूप नहीं माना, पर पदार्थों में से चैतन्य के आकारों को खोजते हैं, माने उनके आकारों को जानते हैं, उनके स्वरूप को जानते हैं।
तात्पर्य यह है, ज्ञेय पदार्थों के निमित्त से होने वाले चैतन्य के आकारों को छोड़ते नहीं है, इसी कारण तुच्छता को भी प्राप्त नहीं होते, नष्ट नहीं होते, जीवित रहते हैं, क्योंकि पर क्षेत्र से नास्तिता जानते हैं। पहले वाले स्व क्षेत्र से अस्तिता जानते हैं और दूसरे वाले पर क्षेत्र से नास्तिता जानते हैं, तो दोनों का निषेध करते हुए ज्ञानी निश्चिंत होकर के अपने स्वरूप में रहते हैं। बोलिए, अभी दोनों कलश पद्यानुवाद के साथ में बोलिए।
भिन्नक्षेत्रनिषण्णबोध्यनियत व्यापारनिष्ठः सदा सीदत्येव बहिः पतन्तमभितः। पश्यन् पुमांसं पशुः स्वक्षेत्रास्थितया निरुद्धरभसः। स्याद्वादवेदी पुनः तिष्ठत्यात्मनि खातबोध्यनियत व्यापारशक्तिर्भवन्। स्वक्षेत्रस्थितये पृथग्विधपर क्षेत्रस्थितार्थोज्जनात् तुच्छीभूय पशुः प्रणश्यति तिदा कारान् सहार्थैर्वमन्। स्याद्वादी तु वसन् स्वधामनि पर क्षेत्रे विदन्नास्ति तां त्यक्तार्थोऽपि न तुच्छतामनुभवत्याकारकर्षि परान्। परक्षेत्रव्यापी ज्ञेय ज्ञायक आत्मा पर क्षेत्र में यह मान कर निज क्षेत्र का अपलाप करते अज्ञजन। जो जान कर पर क्षेत्र को पर क्षेत्र में होते नहीं, वे स्यादवादी निज रसी निज क्षेत्र में जीवित मैं हूँ रहूँ निज क्षेत्र में इस भाव से पर क्षेत्रगत जो गेय उनके साथ ज्ञायक भाव भी परित्याग। हो तुच्छता को प्राप्त शठ पर ज्ञानी जन पर क्षेत्रगत रे छोड़ कर सब गेय वे निज क्षेत्र को छोड़े नहीं।
अंदर के ज्ञेय ज्ञायक संबंध की जो सहज व्यवस्था है, उस ज्ञेय ज्ञायक संबंधी व्यवस्था को इतनी बारीकी से हम सोचते ही नहीं हैं, इसलिए हमारे सामने ये प्रश्न ही नहीं खड़े होते हैं। क्या क्षेत्र को जानना अलग होता है? द्रव्य को जानना और क्षेत्र को जानना, लेकिन जानते हैं ना, उसके द्रव्य के साथ क्षेत्र को भी जानते हैं, और पर क्षेत्र को जानने से पर क्षेत्र हो जाएँगे, ऐसा मान करके पर पदार्थों का जानना ही छोड़ दे। अब ये दूसरे दो सौ पचपनवीं कलश, पचपनवीं कलश का भावना पद्यानुवाद पढ़ा ना, मैं ही रहूँ निज क्षेत्र में इस भाव से पर क्षेत्रगत जो ज्ञेय उनके साथ ज्ञायक भाव भी परित्याग कर, क्योंकि वो पर ज्ञेयों को जानता नहीं है, तो ज्ञायक भाव तो अपना है, तो उनके जानने वाले ज्ञायक भाव का भी निषेध करता है। इस तरह अपना नाश कर रहा है, अपने सही स्वरूप को नहीं जान रहा है। उसे कहते पर क्षेत्र को जानने से तुम्हारा कुछ बिगड़ने वाला नहीं, क्योंकि पर क्षेत्र से नास्तिता है। स्वक्षेत्र पर क्षेत्र, अब कौन सा आएगा प्रकरण? स्वकाल और परकाल। अब स्वकाल परकाल में तो और अलग ही विवक्षा लेने वाले हैं, किस तरह से स्वकाल के लिए किसका निषेध करते हैं और परकाल से बचने के लिए किसका निषेध करते हैं, और सूक्ष्मता की चर्चा आएगी। उपयोग सूक्ष्म करके अपन कल चर्चा करेंगे इसकी।
अविनाशी आत्मस्वरूप।